मैं रफ़त बानो, भागलपुर Nagarnigam से मेयर पद की उम्मीदवार। हमारा रिहाइश गाह चंपानगर है, वार्ड वार्ड नंबर तीन से बिलोंग करती हूँ। चुनाव चिन्ह कुकर छाप है, छः नंबर बटन है। इस चुनाव में अपने भागलपुर शहर के लिए एक मिसाल बनकर आई हूँ।
क्या मुद्दा है, क्या मुद्दा को लेकर क्या वोट मांग रहे हैं अपनी जनता से?
हमारा मुद्दा यही है कि जिस शहर से मैं बिलोंग करती हूँ, जो हमारा भागलपुर शहर है, वो स्मार्ट सिटी के नाम से जाना जाता है, पर काम दिखाई कहीं पर नहीं देता। कोई ऐसा ही मखसूस जगह, एक आध जगह है जहाँ पे हम काम देखते हैं, लेकिन उससे हमारा भागलपुर शहर स्मार्ट नहीं बन सकता। मैं अपने भागलपुर को स्मार्ट सिटी बनाने के लिए मैं इस चुनाव मैदान में खड़ी हुई हूँ और जब इस ओहदे पे कामयाब हो जाऊँगी तो मेरी कोशिश रहेगी कि मैं भागलपुर शहर को एक स्मार्ट सिटी के ही रूप में बना पाऊँ।
बना महिलाओं के लिए क्या सोचे हैं?
महिलाओं के लिए हमारा ये है कि हमारे शहर भागलपुर शहर में जिस कौम से मैं बिलोंग करती हूँ, उस कौम में तो ज़्यादातर महिलाएँ घर से बाहर निकलना ही नहीं चाहती है। लेकिन मैं यही इसी उम्मीद से अपने कौम से, आप समझ सकते हैं आप लोग पूरे भागलपुर शहर वाले लोग, कि हमने जिस कौम से बिलोंग किया है उस कौम में इस शहर में इस मतलब पोस्ट पर या और ये मतलब इस तरीके से बाहर कदम निकालना कितना नामुमकिन हो सकता है, लेकिन हमने मुमकिन किया, हमने हिम्मत किया और हम बाहर निकाल निकले ताकि हमारे हमें देखकर हमारा कौम की औरतों को भी हिम्मत मिले और बाहर आए और अपनी हक की लड़ाई खुद लड़े। लेकिन मैं उन खातूनों के लिए आज मैं खड़ी हुई हूँ ताकि उनके साथ जो भी परेशानी है, जितनी समस्याएँ हैं, मैं उनको आगे आके और उनकी समस्याओं का मुश्किल का हल निकाल सकूँ। ऐसे लोग थे, सभी को हमने उनके उनको हॉस्पिटल तक, उनकी दवाइयों तक, उनके मोबाइल से उनके मोबाइल से कांटेक्ट करके उनकी मतलब मदद की। शिक्षा सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। शिक्षा नहीं तो शहर की विकास नहीं। जब तक शिक्षा इंसान के अंदर नहीं आता है तब तक इंसान अपने आप को मुकम्मल भी नहीं कर पाता है। इस
अभी भी बहुत सारे लड़कियों को पढ़ाई रोक दिया जाता है, उस पर आप क्या करेंगे?
इसीलिए तो मैं इस मैदान में आई हूँ कि भागलपुर शहर वाले अगर चाहा और ऊपर वाले ने चाहा तो मैं इस ओहदे पे कामयाब हुई तो मैं शिक्षा तक जाऊंगी। जहाँ जहाँ जिस बच्चे के साथ, जिस स्टूडेंट के साथ, जिस कॉलेजेज में, जिस स्कूल में, प्राइमरी हो या सर, या सरकारी हो, जहाँ भी हो, वहाँ कैसी शिक्षा हो रही है, क्या हो रही है, क्यों नहीं हो रही है, उसके लिए मैं हर मुमकिन कोशिश करूँगी कि हमारे बच्चे, हमारे भागलपुर शहर के तमाम स्टूडेंट के पास अच्छी तालीम जाए और अच्छा उसको, उसके साथ अच्छी से अच्छी मतलब उसको जानकारी मिले। और इसलिए मैं हर मुमकिन कोशिश करूँगी ये शिक्षा पर ज़ोर लगाने की।
वोट की खरीद बिक्री चल रही है, इस पर आप क्या कहेंगे?
इस पर मैं यही कहूँगी, मुझे तो सबसे पहले तो इस बात पर सुन करके, इस बात को सुन के अफसोस हो रहा है कि लोग इस तरह का भी काम कर रहे हैं। ये बिल्कुल गलत है, ये नहीं होना चाहिए। वोट तो देना हमारे शहर वासियों का हक है और वो ऐसे शख्स को, ऐसे इंसान को उसको तो सरकार प्राथमिकता दे दिया है, अहमियत दिया है। मैं उस सरकार के मतलब शुक्रगुज़ार हूँ कि जिसने इन्हों, जिसने ये ऐसा रूल्स निकाला कि जनता ही मेयर को, जनता ही मतलब उप मेयर को, जनता ही पार्षद को चुन कर उस मैदान में लाए जिसको वो पसंद कर सके और वो काम कर सके।
मैं असलम नियाजी, हमारी वाइफ रफ़त बानो मेयर प्रत्याशी भागलपुर नगर निगम से खड़ी उम्मीदवार है और हमारा मंशा ये है कि भागलपुर नगर निगम के क्षेत्र में जितनी आम जनता हो, चाहे जिसकी भी किसी भी कास्ट का हो, वो हमारे प्रत्याशी रफ़त बानो जिसका कुकर साफ है, उनको वोट देकर विजय बनावे। इस उम्मीद के साथ कि हमारी एक मंशा है कि भागलपुर किस तरीके से सी किस तरीके से स्मार्ट सिटी के रूप में लाया जाए। जितने भी लोग स्मार्ट सिटी बोलते हैं वो कागज़ पर है, धरातल पर नहीं उतरी है। इसके लिए मेरा अथक प्रयास रहेगा कि मैं इसको स्मार्ट सिटी बनाने के हर मुमकिन कोशिश करूंगा, कहीं मखसूस जगह पर नहीं रहा। इसमें खास करके भागलपुर में हवाई अड्डा का, हवाई जहाज़ का जो प्रोग्राम है उसको चालू करने का हर मुमकिन प्रयास किया जाएगा।